नमस्कार दोस्तों, SHAURYA ACADEMY में आपका स्वागत है। और आज की क्लास में हम सामान्य विज्ञान और सामान्य हिंदी के वस्तुनिष्ठ प्रश्नों पर चर्चा कर रहे हैं। ये प्रश्न एग्जाम पैटर्न एग्जाम के अनुरूप रखे गए हैं, जैसे परीक्षा में पूछे जाने हैं। तो चलिए आज की क्लास शुरू करते हैं। आज का जो पहला प्रश्न है, एक पायस किसका कोलाइडी विलयन होता है? तो सबसे पहले हम कोलाइडी विलयन को समझ लेते हैं। कोलाइडी विलयन जो होता है वो दो पदार्थों का विषमांगी मिश्रण होता है। कोलाइडी विलयन क्या होता है? दो पदार्थों का विषमांगी मिश्रण होता है और जिसमें जो परिक्षेपित कणों का आकार होता है टेन इनवर्स फाइव से लेकर टेन इनवर्स सेवन के बीच में होता है। और ये पायस को हम इमल्सन भी बोलते हैं, ये भी याद रखिएगा, पायस को इमल्सन भी बोलते हैं। तो फोम, इमल्सन, साल जो होते हैं ये द्रव से द्रव में कोलाइडी विलयन होते हैं। किसमें होते हैं? द्रव में द्रव के कोलाइडी विलयन। तो यहाँ पे जो राइट आंसर हो जाएगा द्रव में द्रव के कोलाइडी विलयन। और जो दूध में वसा जलीय विलयन के रूप में घुली होती है, तो दूध भी एक क्या होता है, ये भी एक पायस होता है, इमल्सन होता है। नेक्स्ट देखते हैं, इनमें से किस तत्व की परमाणु त्रिज्या सबसे अधिक होती है? इनमें से किस तत्व की परमाणु त्रिज्या सबसे अधिक होती है? तो यहाँ पे देखें तो जो दीर्घकाल आवर्त श्रेणी के वर्ग तेरह या आधुनिक आवर्त श्रेणी के तीन ए में बोरान, एल्यूमिनियम, गैलियम, इंडियम तत्व होते हैं और ये सभी तत्व बोरान परिवार के होते हैं। वर्ग में ऊपर से नीचे आने पर परमाणु क्रमांक बढ़ने के कारण कोषों की संख्या क्या होती है, बढ़ती जाती है और कोषों की संख्या बढ़ने के कारण जो प्रभावी नाभिकीय आवेश है वो घटता जाता है। तो इसी कारण जो इंडियम होता है परमाणु त्रिज्या सबसे अधिक होती है। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा इंडियम। ये इंडियन नहीं है, इंडियम है, इंडियम आई फोर्टी नाइन, परमाणु क्रमांक फोर्टी नाइन होता है इसका। नेक्स्ट देखते हैं, एक अम्ल लिटमस को बदलता है। एक अम्ल किसमें बदलता है? तो एक अम्ल जो होता है वो नीले लिटमस को लाल में बदलता है। एक अम्ल क्या करता है? नीले लिटमस को लाल में बदलता है। और यदि क्षारीय की बात करें तो वो लाल लिटमस को नीले में बदलता है। तो ये भी याद रखेगा। नेक्स्ट देखते हैं, इंसान के शरीर में कॉर्निया के किस हिस्से में होता है? तो कॉर्निया जो होता है ये आंख में होता है। मानव शरीर में कॉर्निया नेत्र का एक भाग होता है और कॉर्निया मानव नेत्र का एक अपारदर्शी भाग होता है। कैसा भाग होता है? अपारदर्शी भाग होता है, जिससे होकर प्रकाश आंख में प्रवेश करती है और रेटिना पर पड़ती है। तो यहाँ पे जो राइट आंसर हो जाएगा आंख हो जाएगा। और जो नेत्रदान किया जाता है तो उस समय भी नेत्र में कॉर्निया का ही ट्रांसप्ला-, ट्रांसप्लांट किया जाता है। तो ये भी याद रखेगा। नेक्स्ट देखते हैं, कैनिस वाल्पीम। कैनिस वाल्पीम का वैज्ञानिक नाम क्या है? किसका वैज्ञानिक नाम है कैनिस वाल्पीम? तो ये एक लोमड़ी नामक जंतु है, उसका वैज्ञानिक नाम है, जो कैनई परिवार का सदस्य है। लोमड़ी किस परिवार का सदस्य है? कैनई परिवार का सदस्य है। इसका जो कार्यकाल होता है दो से तीन वर्ष होता है और ये, ये समानता कुत्ते की तरह दिखने वाला एक जानवर होता है।
नेक्स्ट देखते हैं, इनमें से कौन सा कथन सही है? इनमें से कौन सा कथन सही है? तो यहाँ पे देखते हैं मोनेरा, फर्स्ट ऑप्शन देते हैं मोनेरा बहुकोशी होते हैं, तो ये गलत हो जाता है क्योंकि मोनेरा जगत में एक कोशी जीव होते हैं तथा इनके केंद्रक विहीन प्रोकैरियोटिक कोशिका होती है। जैसे उदाहरण के तौर पे देखें तो जीवाणु, नील, नील हरित शैवाल इत्यादि जो है वो मोनेरा जगत के होते हैं, तो ये बहुकोशी कोशी नहीं एक कोशी भी होते हैं। दूसरा देखते हैं कवक प्रकाश संश्लेषण नहीं करते हैं, तो कवक यूकैरियोटिक होते हैं किंतु इनमें जो होता है हरित लवण नहीं पाया जाता है। कवक जो होते हैं इनमें हरित लवण नहीं पाया जाता, क्लोरोफिल नहीं पाया जाता है, जिससे इनमें प्रकाश संश्लेषण की क्रिया नहीं होती है। तो यहाँ पे जो ऑप्शन हो जाएगा कवक प्रकाश संश्लेषण नहीं करते हैं तो ये राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि इनमें क्लोरोफिल नहीं होता है और ये प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया इनमें नहीं होती है। नेक्स्ट देखते हैं कवर में, कवक में कोशिका भित्ति नहीं होती है, तो ये भी गलत ऑप्शन, ऑप्शन हो जाता है क्योंकि कवक में कोशिका भित्ति होती है। <clears throat> नेक्स्ट देखते हैं प्रोटिस्टा हमेशा बहुकोशी होते हैं, तो प्रोटिस्टा जगत में एक कोशी भी होते हैं, तो ये भी गलत हो जाता है। यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा प्रकाश, कवक प्रकाश संश्लेषण नहीं करते हैं। <clears throat> नेक्स्ट देखते हैं पिता के गुणसूत्रों के किस संयोजन से लड़की का जन्म होता है। तो सबसे पहले हम गुणसूत्रों के विषय में समझ लेते हैं। मानव जाति में जो होती है तेईस, तेईस जोड़ी, जोड़ी होती हैं, अर्थात छियालीस गुणसूत्र होते हैं। कितने? छियालीस गुणसूत्र होते हैं, जिसमें से जो बाईस जोड़ियों के गुणसूत्र स्त्रियों और पुरुषों में क्या होते हैं, समान होते हैं और अपने अपने जोड़ीदार के समजात होते हैं। मनुष्य जाति में जो स्त्री और पुरुष के भेद अर्थात लैंगिक द्विरूपता है वो तेईसवीं जोड़ी के ऊपर डिपेंड करती है, तेईसवीं जोड़ी के गुणसूत्रों की विभिन्नता के कारण विकसित होती है। इसलिए तेईस जोड़ी को क्या कहते हैं, गुणसूत्र को लिंग गुणसूत्र भी कहते हैं। तेईसवीं जोड़ी के गुणसूत्र को क्या कहते हैं, लिंग, लिंग गुणसूत्र। और माता पिता के जिस संतान को एक्स वाई गुण प्राप्त होता है तो वह पुत्र होता है, और जिसमें एक्स एक्स गुणसूत्र होते हैं तो वह पुत्री होती है। तो यहाँ पे जो प्रश्न पूछा गया है कि पिता के गुणसूत्रों के किस संयोजन से लड़की का जन्म होता है, तो ये यक्स यक्स गुणसूत्र <clears throat> राइट आंसर हो जाएगा। और यदि पुत्र का पूछता है तो यक्स वाई। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से जनसंख्या परिवर्तन का एक निर्धारक है। जनसंख्या परिवर्तन का सबसे बड़ा निर्धारक क्या होता है? यहाँ पे देखिए ऑप्शन में तो मानव विकास रिपोर्ट, प्रवास, शुद्ध प्रवास अनुपात, जीवन प्रत्याशा। तो जो प्रवास होता है, प्रवास क्या कहलाता है? व्यक्तियों के एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाके बस जाना। व्यक्ति एक स्थान से विभिन्न कारणों से एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाके बस जाते हैं तो ये प्रवास कहलाता है। और यही जनसंख्या के <clears throat> परिवर्तन का, जो जनसंख्या के परिवर्तन का महत्वपूर्ण निर्धारक है। यदि हम प्रवास की बात करें तो ये इसके निगेटिव और पॉजिटिव, अच्छे और बुरे दोनों तरह से प्रभाव पड़ता है। प्रवास का सबसे बड़ा प्रभाव जो होता है जनसंख्या के आकार और जीवन के तरीकों पर पड़ता है। जहाँ से व्यक्ति प्रवासित होते हैं वहाँ तो जनसंख्या का दबाव में कमी और अवसरों में वृद्धि होती है, लेकिन जहाँ पे व्यक्ति जाके बसते हैं तो वहाँ पे विभिन्न प्रकार की समस्याएं होती हैं, जैसे आवासीय समस्या, निम्न स्वास्थ्य की समस्या, रोजगार की समस्या, सांस्कृतिक संघर्ष, सामाजिक विघटन इत्यादि की ये समस्याएं उत्पन्न होती हैं। और देखे होंगे महानगरों में जो स्लम बस्तियां वगैरह हैं तो ये भी प्रवास का, का एक बहुत बड़ा कारण है। तो यहाँ पे जो राइट आंसर हो जाएगा जनसंख्या में परिवर्तन का, वो प्रवास सबसे बड़ा कारण है। नेक्स्ट देखते हैं, <clears throat> निम्न में से क्या एक अधातु है? निम्न में से क्या एक अधातु है? तो यहाँ पे देखें तो मैग्नीशियम, नाइट्रोजन, पोटेशियम, एल्युमिनियम। तो नाइट्रोजन जो है एक गैस है, ये एक अधातु होती है। बाकी मैग्नीशियम, पोटेशियम और एल्युमिनियम ये क्या है? धातु है। और धातु, धातुएं क्या होती हैं? धातुएं वे तत्व होते हैं जिनमें आघात आघातवर्धनीयता और तन्यता नहीं होती है, ये भंगुर होते हैं और ये ऊष्मा और विद्युत के क्या होते हैं? कुचालक होते हैं। तो यहाँ पे जो राइट आंसर हो जाएगा नाइट्रोजन। नाइट्रोजन एक गैस है और सभी गैसें जो होती हैं वो अधातु होती हैं। नेक्स्ट देखते हैं, कौन सा रासायनिक यौगिक अनिवार्य सभी विषाणुओं में पाया जाता है? तो कौन सा रासायनिक यौगिक सभी विषाणुओं में पाया जाता है? तो ये पाया जाता है प्रोटीन। प्रोटीन जो होता है रासायनिक यौगिक, ये अनिवार्य रूप से सभी विषाणुओं में पाया जाता है। और विषाणु की बात करते हैं तो विषाणु जो होते हैं अकोशिकीय सूक्ष्म जीव, अति सूक्ष्म जीव होते हैं। अकोशिकीय अति सूक्ष्म जीव होते हैं जो केवल जीवित कोशिका में ही वंश वृद्धि कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो राइट आंसर हो जाएगा प्रोटीन हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, इनमें से कौन सा रासायनिक परिवर्तन नहीं है? इनमें से कौन सा रासायनिक परिवर्तन नहीं है? तो यदि हम रासायनिक परिवर्तन की बात करें तो जब कोई पदार्थ किसी अन्य पदार्थ से मिलता है, नया पदार्थ बनाता है, या कोई पदार्थ दो या दो से अधिक पदार्थों में विभाजित होता है, तो इसे क्या कहते हैं? रासायनिक परिवर्तन कहते हैं, हैं <clears throat> या रासायनिक अभिक्रिया कहते हैं, जो प्रायः क्या होती है? अनुत्क्रमणीय होती है। इसके उदाहरण के तौर पे देखें तो लोहे का जंग लगना, अगरबत्ती का जलना, दूध से दही बनना, ऊर्जा के लिए कार्बोहाइड्रेट का रूपांतरण इत्यादि, ये सब क्या है? रासायनिक परिवर्तन है। तो यहाँ पे देखें तो रासायनिक परिवर्तन नहीं है पूछा गया है। ऊर्जा के लिए कार्बोहाइड्रेट का रूपांतरण ये रासायनिक परिवर्तन है। <clears throat> दूध से दही का बनना ये भी रासायनिक परिवर्तन है। कोयले का जलना ये भी रासायनिक परिवर्तन है। पानी को भाप में परिवर्तित होना ये भौतिक परिवर्तन है। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन से दुनिया में सबसे तेज दौड़ने वाली चींटी प्रजाति है? सबसे तेज दौड़ने वाली जो चींटी प्रजाति है, यहाँ पे देखिए मेलाफोरस सेना चींटी, जो सहारा की चांदी चींटी, जो सहारा की सिल्वर चींटी होती है, ये विश्व में सबसे तेज चलने वाली चींटी होती है। सबसे तेज जो जितनी भी ज्ञात चींटियां हैं उसमें सबसे तेज दौड़ने वाली चींटी कहलाती है सहारा की चांदी चींटी, सिल्वर चींटी। नेक्स्ट देखते हैं, किसी वस्तु को किस प्रकार की गति कहा जाता है यदि उसकी गति एक सीधी रेखा में चलते समय बदलती रहती है?
किसी वस्तु को किस प्रकार की गति कहा जाता है यदि उसकी गति एक सीधी रेखा में चलते समय चाल बदलती है, समय नहीं है, चाल बदलती है। <clears throat> तो किसी वस्तु की असमान गति में होना कहा जाएगा यदि किसी सरल रेखा में चलते हुए उसकी चाल परिवर्तित होती है। तो ये कौन सी गति कहलाएगी? असमान गति कहलाएगी। जब कोई वस्तु समय के साथ, समय के अंतर के साथ असमान दूरियां तय करती है तो उसे क्या कहते हैं? असमान गति कहते हैं। यहाँ पे जो राइट आंसर हो जाएगा असमान गति। नेक्स्ट देखते हैं, फलों की फसलों का अध्ययन क्या कहलाता है? फलों के फसलों का अध्ययन या खेती क्या कहलाता है? तो ये पामोलॉजी कहलाता है। फलों को उगाने का विज्ञान होता है। यह वनस्पति विज्ञान की एक शाखा है जो फलों के अध्ययन और उनकी खेती से संबंधित अध्ययन से संबंधित है। और इसके यदि जनक बोले जाएं तो एंड्रू जैक्सन डाउनिंग है। इसके जनक कौन है? एंड्रू जैक्सन डाउनिंग है। तो यहाँ पे जो ऑप्शन है वो फल कृषि विज्ञान हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, यूकैरियोटिक अणु में आरएनए का संश्लेषण होता है। यूकैरियोटिक अणु में आरएनए का संश्लेषण कहाँ पे होता है? तो ये कहाँ पे होता है? न्यूक्लियस में होता है। कहाँ पे होता है? न्यूक्लियस में होता है। जो यूकैरियोटिक कोशिकाएं होती हैं वे कोशिकाएं होती हैं जिनमें केंद्रक कला, केंद्रक और पूर्ण विकसित कोशिकांग पाए जाते हैं और उनके केंद्रक में प्रोटीन, डीएनए और आरएनए पाए जाते हैं। तो ये आरएनए का संश्लेषण कहाँ पे होता है? केंद्रक में होता है, न्यूक्लियस में। नेक्स्ट देखते हैं, रॉकेट प्रणोदन प्रौद्योगिकी, रॉकेट प्रोपल्शन टेक्नोलॉजी निम्नलिखित में से किस सिद्धांत पर आधारित है? तो ये किस सिद्धांत पर आधारित है? ये जो है न्यूटन के तृतीय नियम पर आधारित है। न्यूटन की गति के का जो तीसरा नियम है उस पर आधारित है। न्यूटन की गति का तीसरा नियम क्या कहलाता है कि प्रत्येक क्रिया बल के बराबर और विपरीत दिशा में प्रतिक्रिया बल कार्य करता है। प्रत्येक क्रिया के बराबर विपरीत दिशा में प्रतिक्रिया बल कार्य करता है और इसे क्रिया प्रतिक्रिया का नियम भी कहते हैं। अर्थात जब कोई पिंड किसी वस्तु पर बल लगाता है तो वह वस्तु भी उस पिंड पर उतना ही बल उसके विपरीत दिशा में लगाती है। और यही नियम क्या कहाँ पे कार्य करता है? रॉकेट में। तो यहाँ पे जो राइट आंसर हो जाएगा न्यूटन के गति का, का नियम। और यदि किस नियम की बात करें तो ये तीसरे नियम पर। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से किसमें आयन एम थ्री आयन बनाने की प्रवृत्ति होती है? तो यदि समूह पंद्रह की बात करें, समूह पंद्रह में जो नाइट्रोजन, फास्फोरस, <clears throat> समूह पंद्रह के जो सदस्य होते हैं N E A S S B B I, इनका जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होता है N S square N P three. Electronic विन्यास क्या होता है? N S square N P three. तो यहाँ पे जो नाइट्रोजन होता है इसका आकार सबसे छोटा होता है और परिवार में सबसे बड़ी इलेक्ट्रॉनों नेगेटिविटी होती है, इसलिए जो इलेक्ट्रॉनों को प्राप्त करने का और नोबल गैस के विन्यास करने की प्रवृत्ति जो होती है वो नाइट्रोजन में सबसे अधिक होती है। तो यहाँ पे जो राइट आंसर हो जाएगा नाइट्रोजन हो जाएगा, इसमें एम थ्री आयन बनाने की अधिकतम प्रवृत्ति होती है।
नेक्स्ट देखते हैं, बेरियम को आदर्श गैस का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास प्राप्त करने के लिए इलेक्ट्रॉनों को खोना पड़ता है। बेरियम को आदर्श गैस का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास प्राप्त करने के लिए इलेक्ट्रॉनों को खोना पड़ता है। कितने इलेक्ट्रॉनों को खोना पड़ता है? तो ये दो इलेक्ट्रॉनों को खोना पड़ता है। कितने इलेक्ट्रॉनों को? दो इलेक्ट्रॉनों को। आदर्श गैस का जो प्रमुख गुण होता है उसका स्थायित्व और अक्रिय होना होता है। तो किसी गैस का स्थायित्व उसके बाह्य कोश में उपस्थित इलेक्ट्रॉनों की संख्या पर निर्भर करती है। तो यहाँ पे देखें छठवें कोश में दो इलेक्ट्रॉन त्याग कर स्थायित्व को प्राप्त करता है, क्योंकि इसकी अंतिम कक्षा में कितने आठ इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे। तो यहाँ पे जो राइट आंसर हो जाएगा दो इलेक्ट्रॉन। दो इलेक्ट्रॉन को खोकर ये अपने स्थायित्व को प्राप्त करता है, जो आदर्श गैस <clears throat> के लिए अनिवार्य है। नेक्स्ट देखते हैं, पारसेक के मापन की इकाई है। पारसेक क्या होता है? पारसेक जो होता है ये खगोलीय दूरी लंबाई को मापने की सबसे बड़ी इकाई होती है। पारसेक जो होता है ये खगोलीय दूरी को मापने की सबसे बड़ी इकाई होती है। तो सबसे पहले किसके मापन की इकाई है? तो ये लंबाई की, दूरी के मापने की इकाई है। <clears throat> और एक पारसेक लगभग तीन प्रकाश वर्ष के बराबर होता है। एक प्रकाश वर्ष की बात करें तो वह दूरी होती है जो निर्वात में प्रकाश द्वारा एक वर्ष में तय होती है, जो निर्वात में प्रकाश द्वारा एक वर्ष में तय होती है। एक ये भी देख लीजिएगा, एक प्रकाश वर्ष जो होता है, प्रकाश वर्ष कितना होता है? Nine point four six into ten to the power fifteen metre. और यदि हम इसकी <clears throat> parsec की बात करें, एक पारसेक तो ये कितना होता है? Three point zero eight into ten to the power sixteen metre. याद रखिएगा ये डाटा। नेक्स्ट देखते हैं, किस ऊतक में मजबूत तथा मोटी लिग्नाइट सतहें होती हैं? तो किस ऊतक में? तो ये होता है स्क्लेरे, स्क्लेरेनकाइमा। किसमें होता है? स्क्लेरेनकाइमा। स्क्लेरेनकाइमा ऊतक जो होता है मजबूत और मोटी लिग्नाइट सतहें होती हैं और ये ऊतक के मृत कोशिकाओं से बना होता है। इसकी कोशिका भित्ति मोटी होती है जिस पर लिग्निन का जमाव होता है। तो यहाँ पे जो राइट आंसर हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखते हैं, फेमटो का अर्थ है, फेमटो का अर्थ है दस की घात, फेमटो जो होता है ये दस की घात माइनस फिफ्टीन, दस की घात माइनस फिफ्टीन, जैसे milli, micro, nano, pico, fest, femto, femto, atto होता है। यदि मिली की बात करें तो ten to the power minus three, micro की बात करें ten to the power minus six, इस तरह से जो फेमटो का होता है दस, दस इनवर्स फिफ्टीन। यहाँ पे जो राइट आंसर हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखते हैं, कौन सा नियम बताता है कि एक निश्चित तापमान पर एक शुष्क गैस के लिए दिए गए द्रव्यमान का आयतन उसके दाब के व्युत्क्रमानुपाती होता है? तो ये कौन सा नियम बताता है? तो ये बताता है बायल का नियम। कौन सा नियम? बायल का नियम। बायल के नियम के विषय में जानते हैं कि यह स्थिर ताप पर, स्थिर ताप टी पर <clears throat> जो गैस के नियम का द्रव्यमान भी उसके दाब के व्युत्क्रमानुपाती होता है, मतलब पी दाब के वन बाई वी, दाब <clears throat> in proportional one by V जो होता है वो स्थिर ताप पर, पर गैस के नियम द्रव्यमान का आयतन उसके दाब के व्युत्क्रमानुपाती होता है। तो ये किस, किस में होता है? ये बायल के नियम में होता है। यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखते हैं, ऊर्जा के मापन की इकाई की पहचान करें। ऊर्जा के मापन की इकाई क्या होती है? तो किस, सबसे पहले ऊर्जा को समझ लेते हैं। किसी वस्तु के कार्य करने की क्षमता को क्या कहते हैं? ऊर्जा कहते हैं। किसी वस्तु के कार्य कर-, करने की क्षमता को वस्तु की ऊर्जा कहते हैं। और ऊर्जा का जो मात्रक होता है वो क्या होता है? जूल होता है। ऊर्जा का जो मात्रक होता है वो जूल होता है। ऊर्जा दो प्रकार की होती है, गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा, तो ये भी याद रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी राशि सदिश राशि नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सी राशि सदिश राशि नहीं है? तो यहाँ पे जो ऑप्शन दिए हुए हैं सदिश राशि नहीं है, तो यहाँ पे जो कार्य है ये सदिश राशि नहीं है, अदिश राशि है। और अदिश राशि में केवल परिमाण की जरूरत पड़ती है, है? सदिश राशि में क्या होता है? सदिश राशि में परिमाण और दिशा दोनों होती है। यहाँ पे विस्थापन, वेग, बल, ये तीनों सदिश राशियां हैं। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से जी का मान क्या है? निम्नलिखित में से जी का मान क्या होता है? जी का जो अर्थ होता है पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण शक्ति के कारण उत्पन्न त्वरण। जी का अर्थ पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण शक्ति के कारण उत्पन्न त्वरण, और जी का जो मान होता है 9.8 मीटर सेकंड स्क्वायर। पृथ्वी की सतह के निकट किसी पिंड की प्रति इकाई द्रव्यमान पर लगने वाला जो पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण बल होता है वो पृथ्वी का गुरुत्व कहलाता है। इसे जी से डोनेट करते हैं। किससे? जी से डोनेट करते हैं। और इसका जो मान होता है 9.8 मीटर सेकंड स्क्वायर। इस तरह से हमने विज्ञान के प्रश्न देखे। अब हम हिंदी, समान हिंदी के प्रश्नों को, को भी देख लेते हैं। हिंदी का जो पहला प्रश्न है, अलंकार का शाब्दिक अर्थ होता है। अलंकार का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? तो अलंकार का शाब्दिक अर्थ होता है आभूषण। अलंकार का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? आभूषण होता है। और यदि वर्ण की बात करें तो वर्ण क्या होता है? वर्ण जो होता है भाषा की सबसे छोटी इकाई होती है। भाषा की सबसे छोटी इकाई को क्या कहते हैं? वर्ण कहते हैं। इसके दो भेद होते हैं, स्वर और व्यंजन। और विशिष्ट की बात करें तो विशिष्ट का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? सबसे अलग। तो यहाँ पे अलंकार का पूछा गया है तो आभूषण। नेक्स्ट देखते हैं, तीन बेर खाती थी वो तीन बेर खाती है में कौन सा अलंकार है? तीन बेर खाती थी वो तीन बेर खाती में यमक अलंकार है। कौन सा अलंकार? यमक अलंकार। यहाँ प्रथम तीन बेर जो पहले तीन बेर में है इसका अर्थ है संख्या से, और जो अगला तीन बेर है इसका अर्थ है समय से। और जहाँ एक ही शब्द एक से अधिक बार आए किंतु उसका जो अर्थ है वो अलग-अलग हो, तो वो वहाँ पे क्या कौन सा अलंकार होता है? यमक अलंकार होता है। <clears throat> तो यहाँ पे जो राइट आंसर हो जाएगा यमक अलंकार। पहले तीन बेर में संख्या डोनेट कर रहा है और दूसरे तीन बेर में क्या कर रहा है? समय को, को दिखा रहा है। नेक्स्ट देखते हैं, विस्मय स्थायी भाव किस रस का है? विस्मय के स्थायी भाव किस रस का है? तो विस्मय जो है अद्भुत रस का है। विस्मय स्थायी भाव अद्भुत रस का है। और यदि हम इनके और बाकी रसों की बात करें तो श्रृंगार का स्थायी रस क्या है? रति है। हास्य का हास्य है। करुण का स्थायी भाव क्या है? शोक है। वीर का उत्साह है। रौद्र का क्रोध है। विभत्स का घृणा है, जुगुप्सा है। इस तरह से इनको भी याद रखेगा। नेक्स्ट देखते हैं, प्रश्न में प्रयुक्त रस के सही विकल्प को चुनिए। यहाँ पे सही विकल्प क्या है? पढ़ते हैं, हे खग मृग हे मधुकर श्रेणी तुम देखी सीता मृगनयनी। हे खग हे मृग हे मधुकर श्रेणी तुम देखी सीता मृगनयनी, इसमें क्या है? वियोग श्रृंगार रस है। उक्त पंक्तियों में क्या है? वियोग श्रृंगार रस है। इसमें भगवान राम सीता के वियोग में दुखी होकर जंगल में पशु पक्षियों से सीता के विषय में पूछते हुए विलाप करते हैं। तो यहाँ पे कौन सा रस है? वियोग श्रृंगार रस। नेक्स्ट देखते हैं, सरासर में कौन सा समास है? सरासर में कौन सा समास है? तो सरासर में अव्ययीभाव समास है। कौन सा समास है? अव्ययीभाव समास। <clears throat> इस समास का जो प्रथम पद होता है प्रधान और अव्यय होता है, और यह अव्यय तथा संज्ञा के योग से बनता है। तो यहाँ पे जो राइट आंसर हो जाएगा अव्ययीभाव समास। अयादि संधि है। अयादि संधि इसमें से इन उदाहरणों में से कौन सा है? तो नौ प्लस नौ धन एक, ये है अयादि संधि का उदाहरण है। इसका संधि रूप देखेंगे तो नाविक होगा। यदि शेष विकल्पों की बात करें तो उत्धन उद्योग, ये क्या हो जाएगा? उद्योग हो जाएगा, व्यंजन संधि। तथा धन आयो, ये क्या हो जाएगा? तथायो, ये वृद्धि स्वर संधि। अपधन जा क्या हो जाएगा? अब्ज, ये भी व्यंजन संधि। यहाँ पे पूछा अयादि संधि तो नौ, नौ धन एक हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, भुर्जा का संधि विच्छेद क्या होगा? तो भुर्जा का जो संधि विच्छेद होगा वो भूधन ऊर्जा होगा, भूधन ऊर्जा होगा। यह दीर्घ स्वर संधि का उदाहरण है। जब समान स्वर मिलते हैं तो उनका दीर्घीकरण हो जाता है। यहाँ पे देखिए समान स्वर मिल रहे हैं तो इनका दीर्घीकरण हो जाता है। और दीर्घ स्वर संधि के यदि हम अन्य उदाहरणों की बात करें तो विद्याधन आलय विद्यालय, हिमधन आलय हिमालय, नदी धन ईश नदीश इत्यादि अन्य उदाहरण भी हैं।
नेक्स्ट देखते हैं, <clears throat> जिंदगी में कौन सा प्रत्यय है? जिंदगी में कौन सा प्रत्यय है? तो यहाँ पे जो जिंदगी में गी प्रत्यय है। कौन सा प्रत्यय होता है? गी प्रत्यय प्रयोग किया गया है। और ये जो प्रत्यय होता है ये शब्द के पीछे जुड़ता है। तो यहाँ पे देखिए जिंदगी में गी प्रत्यय है। नेक्स्ट देखते हैं, अध्यक्ष में कौन सा उपसर्ग है? अध्यक्ष में कौन सा उपसर्ग है? तो अध्यक्ष में अधि। अध्यक्ष में कौन सा उपसर्ग है? अधि उपसर्ग निर्मित शब्द है। और ऐसे शब्दांश जो किसी शब्द के पहले या आदि में जुड़कर, पहले या आदि में जुड़कर उनके अर्थ में क्या करते हैं? परिवर्तन ला देते हैं, तो वो क्या कहलाते हैं? उपसर्ग। यदि अधि के और उपसर्गों की बात करें तो अधिकार, अधिमूल्य, अधिराज, अधिग्रहण इत्यादि बहुत सारे उदाहरण हैं। नेक्स्ट देखते हैं, निम्न दिए गए शब्द का विलोम शब्द सुनिए, चुनिए। ज्ञान का विलोम शब्द क्या है? तो ज्ञान का जो विलोम शब्द है वो अज्ञान है। ज्ञान का विलोम शब्द क्या है? अज्ञान है। और यहाँ पे देखें तो अहंकार, अहंकार का क्या हो जाएगा? निरहनी रहंकार, तो ये भी याद रखिए। निम्नलिखित में से शुद्ध वर्तनी शब्द कौन सा है? शुद्ध वर्तनी कौन सा शब्द है? यहाँ पे देखें वांछनी, <clears throat> वांछनी ये तो गलत ही हो जाता है, वांछनी ये भी गलत हो जाता है, चांद बिंदी लगी हुई है, वचनी ये तो गलत है। इसका जो शुद्ध वर्तनी शब्द है वांछनीय, ये हो जाएगा, जिसका शाब्दिक अर्थ होता है इच्छा या कामना किए जाने योग्य। नेक्स्ट देखते हैं, अधिकारी में उपसर्ग कौन सा? अधिकारी में उपसर्ग कौन सा है? तो अधिकारी में अधि उपसर्ग है। कौन सा है? अधि उपसर्ग। नेक्स्ट देखते हैं, दिए गए शब्दों के समानार्थी शब्द देखिए, तो जो आश्रम का समानार्थी शब्द क्या हो जाएगा? बिहार हो जाएगा। आश्रम का समानार्थी शब्द क्या हो जाएगा? बिहार। और यहाँ पे देखें इमारत, भवन, मकान, ये क्या है? एक दूसरे के पर्यायवाची हैं, एक दूसरे के समानार्थी हैं। यहाँ पे जो आश्रम का समानार्थी शब्द है विहार हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से शुद्ध वर्तनी वाला शब्द कौन सा है? तो शुद्ध वर्तनी वाला शब्द कौन सा है? यहाँ पे देखेंगे तो घनिष्ठ, ये ए शुद्ध वर्तनी वाला शब्द है। घनिष्ठ, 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 ये तीनों ही गलत हो जाते हैं। जो शुद्ध वर्तनी आता है ए हो जाएगा। निम्न देखते हैं, निम्न में से दंतत्व वर्ण कौन सा है? दंतत्व वर्ण कौन सा होता है? जो इसमें से सा दंत वर्ण है, जो किससे? दंत मूल से उच्चारित होता है। तो यहाँ पे जो राइट आंसर हो जाएगा सा हो जाएगा। दंतत्व वर्ण कौन सा है? सा है। और दंतत्व वर्ण किसको बोलते हैं? जो दंत मूल से उच्चारित होता है। यदि पा की बात करें तो ये कहाँ से? ओष्ठ है। टा, टा को देखें तो ये कौन सा? तालु के मुर्गाभात से उत्पन्न होता है। और यदि हा की का देखें तो ये काकल या कंठ द्वारा उच्चारित होते हैं। तो यहाँ पे दंत वर्ण का उदाहरण क्या है? सा।
नेक्स्ट देखते हैं, हिंदी शब्दकोश में का के बाद कौन सा व्यंजन आता है? हिंदी शब्दकोश में का के बाद कौन सा व्यंजन आता है? तो यदि हिंदी शब्दकोश की बात करें, का के बाद छा, छा, छा आता है। यदि हम का प्लस सा को जोड़ें तो क्या बनता है? छात्र। ये क्या है? संयुक्त व्यंजन है। नेक्स्ट देखते हैं, चक्षु किसका पर्यायवाची है? चक्षु किसका पर्यायवाची है? तो चक्षु जो होता है, चक्षु के पर्यायवाची कौन कौन से होते हैं? आंख, लोचन, नयन इत्यादि क्या है? चक्षु के पर्यायवाची। तो यहाँ पे जो है आंख चक्षु का पर्यायवाची है। यदि अन्य पर्यायवाचियों की बात करें तो पक्षी का पर्यायवाची क्या होता है? विहंग, द्विज, चिड़िया। घोड़ा की बात करें तो अश्वघोटक, तुरंगबाजी है इत्यादि ये घोड़े के के पर्यायवाची। यदि आकाश की बात करें तो आकाश के पर्यायवाची क्या है? गगन, नभ, व्योम इत्यादि क्या है? आकाश के पर्यायवाची हैं। नेक्स्ट देखते हैं, निम्न में से एक शब्द दीजिए, चोरी के लिए मकान की दीवार पर किया गया छेद। चोरी के लिए मकान की दीवार पर किया गया छेद क्या कहलाता है? सेंध। ये वाक्यांश है, सेंध, चोरी के लिए किया गया मकान की दीवार पर छेद क्या कहलाता है? सेंध। नेक्स्ट देखते हैं, निम्न स्थान की पूर्ति के लिए सबसे उपयुक्त शब्द का चयन कीजिए। मैं डैश नहीं जानता कि वह कहाँ है। तो यहाँ पे यदि हम देखें, मैं बिल्कुल तो नहीं जानता, ये नहीं होगा। मैं बिल्कुल भी नहीं जानता, मैं बिल्कुल ही नहीं जानता। यहाँ पे जो सबसे उपयुक्त शब्द है ये बिल्कुल हो जाएगा। मैं बिल्कुल नहीं जानता कि वह कहाँ है, तो यहाँ पे जो राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल। नेक्स्ट देखते हैं, रिक्त स्थान की पूर्ति के लिए सबसे उपयुक्त शब्द का चयन कीजिए। यहाँ पे रिक्त स्थान की पूर्ति करना है। मुझे बच्चे के स्वास्थ्य की लज्जा है, मुझे बच्चे के स्वास्थ्य की चिंता है, शंका है, तो यहाँ पे जो सबसे उपयुक्त शब्द हो जाएगा चिंता हो जाएगा। मुझे बच्चे के स्वास्थ्य की चिंता है, लज्जा तो होगा नहीं, शंका होगा नहीं। नेक्स्ट देखते हैं, दिए गए शब्द का विलोम विलोम शब्द चुनिए। दिए गए शब्द का विलोम शब्द क्या होता है? अथ। अथ का विलोम क्या होता है? इति होता है। अथ का विलोम क्या होता है? इति होता है। और यदि प्रारंभ का की बात करें तो इसका क्या होता है? अंत। शुरू का क्या होता है? खत्म। उद्घाटन का क्या होता है? समापन। तो ये भी याद रखिएगा। यहाँ पे पूछा गया है अथ, अथ का इति। नेक्स्ट देखते हैं, उस विकल्प का चयन कीजिए जिसमें निम्न मुहावरे का अर्थ दिया गया। निम्न मुहावरा कौन सा है? पर निकलना। पर निकलना का क्या हो जाएगा? स्वच्छंद हो जाना, यही होगा। दूसरों का हो जाना गलत है, घायल हो जाना, पराधीन हो जाना ये नहीं है। स्वच्छंद हो जाना क्या है? स्वच्छंद हो जाना। स्वच्छंद हो जाना मतलब कि बिल्कुल फ्री हो जाना। यदि हम वाक्यों के प्रयोग की बात करें तो मोहन को कम उम्र में सफलता मिलने पर उसके पर निकल आए, इस तरह से उदाहरण वाक्यों में भी प्रयोग कर सकते हैं।
नेक्स्ट देखते हैं, वर्णमाला के स्पर्शी व्यंजनों की संख्या कितनी है? वर्णमाला के स्पर्शी व्यंजनों की संख्या कितनी है? तो सबसे पहले तो समझ लेते हैं कि स्पर्शी व्यंजन क्या होते हैं। का से माँ तक के 25 वर्ण मुख के विभिन्न भागों में जीवा के स्पर्श से बोले जाने वाले वर्ण क्या कहलाते हैं? स्पर्शी वर्ण। जो जीवा के स्पर्श से बोले जाते हैं वो स्पर्शी वर्ण कहलाते हैं। और ये का से माँ तक के का वर्ग, चा वर्ग, का वर्ग के पाँच, चा वर्ग के पाँच, टा वर्ग के पाँच, ता वर्ग के पाँच और पा वर्ग के पाँच, इस तरह से का से माँ तक के वर्ण 25 हैं। और ये क्या कहलाते हैं? स्पर्शी व्यंजन कहलाते हैं। नेक्स्ट देखते हैं, जहां तक और जितना संभव हो हो सके वाक्यांश में उपयुक्त होगा। जहां तक और जितना संभव हो सके, तो इसमें सबसे उपयुक्त वाक्यांश क्या होगा? जहां जहां तक और जितना संभव हो, तो इसका होगा यथासंभव। इसका उपयुक्त वाक्यांश क्या होगा? यथासंभव। और यहाँ पे संभाव्य की देखें तो इसका क्या हो सकता है? जिसके होने की संभावना हो। संभाव्य क्या होगा? जिसके होने की संभावना है, और जो हो सकता है वो संभवता या संभावना होगा। तो यहाँ पे जो राइट आंसर हो जाएगा यथासंभव। नेक्स्ट देखते हैं, दिए गए वाक्यांश के लिए एक शब्द दीजिए जिसके आर पार दिखाई देता है। जिसके आर पार दिखाई देता है वो क्या कहलाता है? पारदर्शी। जिसके आर पार दिखाई देता है वो क्या कहलाता है? पारदर्शी। यदि प्रकाश के प्रकाश से की बात करें तो प्रकाश में लाए जाने योग्य, ये ये हो जाएगा प्रकाश में लाए जाने योग्य। यदि हम प्रत्यागत की बात करें तो प्रत्यागत का है जो कहीं जाकर लौट आया हो, वो क्या हो जाएगा? प्रत्या, प्रत्या, प्रत्यागत। और पारलौकिक से संबंधित, मतलब परलोक से संबंधित जो होता है वो पारलौकिक कहलाता है। तो इस तरह से हमने हिंदी के भी 25 क्वेश्चनों को देखा है।